इससे पहले मैंने दो मार्क्स का वीडियो बना दिया है, अगर आपने नहीं देखा तो वो वीडियो देख लो। और अभी जो है तीस, तीन मार्क्स के लिए, और वीडियो का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये तीन मार्क्स वाला क्वेश्चन है, तो तीन मार्क्स वाले जो सारे क्वेश्चन है मैं उसको एक जगह बता देता हूँ कि तीन मार्क्स वाले जो क्वेश्चन है ये ये इंपॉर्टेंट है और वो पूरा लिस्ट है, तो वहाँ से तीन मार्क्स आपको करना है। वो बच्चे कंफ्यूज ना हो जाए कि दो मार्क्स का क्वेश्चन कौन सा, तीन मार्क्स का क्वेश्चन कौन सा है, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं तीन मार्क्स का क्वेश्चन कहाँ से स्टार्ट होता है। तो देखो नीचे का जो क्वेश्चन है सातवां आठवां, ये जो है तीन मार्क्स के क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। सातवां आठवां और पाँचवें से ले लो, ये पूरा तीन तीन मार्क्स वाले क्वेश्चन है, ठीक है। आगे ग्राफ वाला जो क्वेश्चन रहेगा, ग्राफ का कोई भी क्वेश्चन हो वो तीन मार्क्स का आने वाला है, तो ध्यान रखिए ग्राफ बनाने अगर आएगा तीन मार्क्स से कम नहीं आएगा। उसके बाद हम लोग देखते हैं क्रैमर्स रूल वाला। तो क्रैमर्स रूल के क्वेश्चन तीन मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। ग्राफ आता है या क्रैमर्स आता है, दोनों में से क्वेश्चन आता है आपका। ये क्वेश्चन भी तीन मार्क्स का है, वन पॉइंट फोर भी आपका तीन मार्क्स वाले सारे क्वेश्चन है। उसके बाद वन पॉइंट फाइव भी सारे तीन मार्क्स वाले क्वेश्चन है, याद रखिए, ठीक है। क्वाड्रेटिक में आ जाते हैं हम लोग सीधा। क्वाड्रेटिक में आपको सीधा आना पड़ेगा टू पॉइंट थ्री के अंदर। कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड दो तीन मार्क्स वाले क्वेश्चन है। फिर टू पॉइंट फोर के अंदर यूजिंग फॉर्मूला मेथड, ये तीन मार्क्स वाला क्वेश्चन है। या तो कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड आएगा या तो फॉर्मूला मेथड आएगा, दोनों में से एक क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट टाइप है। टू पॉइंट फाइव में आ जाओ, टू पॉइंट फाइव के अंदर देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है तीन मार्क्स के लिए क्वेश्चन है। टू पॉइंट सिक्स पूरा का पूरा तीन तीन मार्क्स वाला है। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के अंदर आप आ जाओ तो थ्री पॉइंट टू में आप सीधा आ जाओगे। और शुरू आखिर के जो क्वेश्चन हैं छठे से लेकर दसवां तक तीन मार्क्स वाले क्वेश्चन है। थ्री पॉइंट थ्री में जो है आपका क्वेश्चन सारे ही तीन मार्क्स वाले हैं, सिर्फ एक्टिविटी वाला दो मार्क्स ले सकता है, बाकी सब तीन मार्क्स के लिए। थ्री पॉइंट फोर भी सारा ही सारा तीन मार्क्स के क्वेश्चन है। अब आ जाओ आप फाइनेंशियल प्लानिंग के अंदर, तो इसके अंदर जो क्वेश्चन नंबर सिक्स और सेवन है फोर पॉइंट वन के अंदर, ये तीन मार्क्स वाले हैं। फोर पॉइंट टू के अंदर अगर आप आओगे तो मलिक वाला तीन मार्क्स के लिए, आमिर इंटरप्राइजेस तीन मार्क्स का है, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन के हिसाब से हो सकता आ जाए, ये तीन मार्क्स का है। फोर पॉइंट थ्री के अंदर आप आओगे तो क्वेश्चन नंबर थ्री जो है तीन मार्क्स के लिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है तीन मार्क्स के लिए, क्वेश्चन नंबर फाइव तीन मार्क्स के लिए।
आखिरी एक्सरसाइज जो है 4.4 इसका question number five, question number four, five, तीन तीन मार्क्स वाले क्वेश्चन है, ठीक है। तो अच्छे से कर लेना इसको। सीधा आ जाते हैं प्रोबेबिलिटी के अंदर। प्रोबेबिलिटी में सीधा आप जाओगे, जो इसका सेकंड एक्सरसाइज है, फोर्थ वाला एक्सरसाइज है 5.4, ये 5.4 के अंदर जो भी प्रोबेबिलिटी मालूम करने बोलेगा सारे के सारे तीन मार्क्स वाले, तो तीन मार्क्स का क्वेश्चन यहीं से आने वाला है। तो 5.4 कर लोगे तो यहाँ से क्वेश्चन 100% आएगा आपको। स्टैटिस्टिक्स में आज आप पहले एक्सरसाइज में अगर आप आओगे तो स्टेप डेविएशन मेथड छोड़ दो, बाकी जो भी मेथड है, ठीक है ना, कौन सा मेथड, एज्यूम मीन मेथड हो गया, फिर उसके बाद स्टेप डेविएशन मेथड हो गया, सॉरी डायरेक्ट मेथड छोड़ देना आप, बाकी स्टेप डेविएशन मेथड और एज्यूम मीन मेथड ये तीन तीन मार्क्स वाला रहेगा। डायरेक्ट मेथड जो रहेगा वो दो मार्क्स के लिए रहेगा। 6.2 कर लेना पूरा, ये तीन मार्क्स वाला है। अब 6.3 के बाद सीधा 4 पे आ जाओ, मॉड वाला छोड़ दो, मॉड वाला दो मार्क्स के लिए चांस है। 6.4 जो रहेगा आपका हिस्टोग्राम बनाने वाला, ठीक है, तो हिस्टोग्राम के जो भी क्वेश्चन रहेंगे तीन मार्क्स के रहेंगे। 6.5 में अक्सर क्वेश्चन चार मार्क्स का आता है, बट तीन मार्क्स का पकड़ के चलो, क्योंकि तीन मार्क्स चार मार्क्स को एक ही लाइन में रखो आप। 6.6 के अंदर क्वेश्चन जो है, है ना, पाई डायग्राम वाला छोड़ दो, पाँच और छठा जो क्वेश्चन है ये टोटल क्या है, तीन तीन मार्क्स के क्वेश्चन है। तो यहाँ पे अपना तीन मार्क्स वाला क्वेश्चन का लिस्ट भी कंप्लीट हो जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।